Hello students, welcome again. आज की अपनी इस क्लास से हम एक नया सब्जेक्ट शुरू करने जा रहे हैं जो है Electromagnetic Field Theory और EMFT। ठीक है, ये सब्जेक्ट बहुत ही वाइडली स्प्रेडेड है और इसका जो Syllabus है GATE और इंजीनियरिंग सर्विसेज में वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इन सब में थोड़े थोड़े वेरिएशन के साथ आपको देखने को मिलेगा। जहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए मैग्नेटोस्टैटिक्स को काफ़ी ध्यान दिया गया है, वहीं पे इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चों के लिए एंटीना और वेव गाइड का एक एडिशनल टॉपिक रहेगा। तो हमने सभी ब्रांचेस के Syllabus को देखते हुए, जो कि आपके GATE या इंजीनियरिंग सर्विसेज के Syllabus को कवर कर रहा है, एज वेल एज जब आप B.Tech के स्टूडेंट हैं और आप अपना ये सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो उस सारे Syllabus को समराइज़ करके हमने ये topics जो हैं वो सेलेक्ट कर लिए हैं जो हम अपने इस सब्जेक्ट को पढ़ते वक्त कवर करेंगे। तो आज के लेक्चर में हम एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं इस सब्जेक्ट के बारे में, एक समराइज्ड लिस्ट ऑफ टॉपिक जो है उसको डिस्कस करते हैं कि हम क्या-क्या कंटेंट्स पढ़ेंगे और किस तरीके से हम इस सब्जेक्ट में one by one step by step move करते हुए अपने जो भी topics हैं उनको कवर करते जाएंगे। यहाँ ये ध्यान देने की बात है कि ये जो सब्जेक्ट है ये कम्प्लीटली आपका न्यूमेरिकल बेस्ड सब्जेक्ट है, तो इसमें हम किसी भी टॉपिक को पढ़ने के बाद, टॉपिक बेसिकली आपका एलिमेंट्री जो आप Physics में पढ़ चुके हैं उसी का थोड़ा एक्सटेंडेड वर्जन है, तो हम उनको कवर करेंगे और उस एक्सप्लेनेशन को कवर करने के बाद हम उस पर कुछ एग्जाम्पल प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे, एज वेल एज आपको असाइनमेंट प्रॉब्लम्स दी जाएंगी ताकि आप प्रैक्टिस करके इस सब्जेक्ट में अपना हाई स्कोर बना सकें। इस सब्जेक्ट को अगर हम देखेंगे तो या तो डायरेक्ट जो आपकी थ्योरम्स हैं, थ्योरम्स का आपका एक्सप्रेशन आपसे पूछ लिया जाएगा ऑब्जेक्टिव में, या आपको स्टेट करने के लिए किसी भी थ्योरम को या लॉ को कह दिया जाएगा, या जितनी भी डिफरेंट डेफिनेशंस हैं उन पे बेस्ड एक तो आपका subjective as well as objective problem बन सकता है, और सेकेंडली ये आपका एक ऑब्जेक्टिव का numerical as well as subjective में अगर हम मेंस की बात करें, इंजीनियरिंग सर्विसेज मेंस की बात कर रहे हैं या हम पर्टिकुलरली GATE की बात करते हैं, तो हमारे लिए ये जो सब्जेक्ट है ये छोटे छोटे topics को आप अगर पढ़ लेते हैं तो उस पर बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड आपके पास एक डेफिनेशन बेस्ड ऑब्जेक्ट होगा, उसको आप अटेम्प्ट कर पाते हैं। और छोड़ते अगर आप इस तरह से सेलेक्टिव होते हुए अगर आप पढ़ाई करते जाएंगे तो ये जो सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट सभी सब्जेक्ट से इंटरलिंक्ड है। अगर आप, आप EMFT पढ़ते हैं तभी आप इंस्ट्रूमेंटेशन पढ़ पाएंगे, क्योंकि आप जो मशीन्स में या जितनी भी आपकी डिवाइसेज है उसमें किस तरीके से फील्ड्स बन रहे हैं, किस तरीके से फील्ड्स इंटरेक्ट कर रहे हैं, वो आपके इस पे बेस्ड है। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट हैं तो आपका जो कम्युनिकेशन थ्योरी है वो आपका इस पे बेस्ड है। यही आपकी माइक्रोवेव जो इंजीनियरिंग है, पहले जो माइक्रोवेव इंजीनियरिंग का जो कॉन्सेप्ट है, सभी सब्जेक्ट यहाँ से किसी न किसी तरीके से को रिलेटेड है। तो आउट ऑफ syllabus किसी भी प्रॉब्लम को डिक्लेयर कर देने का मार्जिन नहीं है। और ये बेसिक्स ऑफ इंजीनियरिंग खासकर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इसको अपने कंसेप्चुअल नॉलेज के लिए और अपने फर्दर सब्जेक्ट्स को अच्छे से समझ पाने के लिए ध्यान से पढ़ें। कॉन्सेप्ट्स को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, विजुलाइज करने की कोशिश करें कि किस तरीके से कोऑर्डिनेट सिस्टम एग्जिस्ट कर रहे हैं, किस तरीके से फील्ड बन पा रहा है, फिर आप उस पर बेस्ड जितने भी प्रॉब्लम्स होंगे उन्हें अटेम्प्ट कर पाएंगे, एज वेल एज आप अच्छा स्कोर भी कर पाएंगे। तो इसमें अगर जो topics हम कवर करेंगे, हमने यहाँ पे बेसिकली एट टॉपिक सेलेक्ट कर लिए हैं। पहला टॉपिक हमारा वेक्टर एनालिसिस रहेगा। ये वेक्टर एनालिसिस कुछ ब्रांचेस के syllabus में लिख दिया गया है, और वरना आपका जो GATE का मैथमेटिक्स का syllabus है उसमें वेक्टर एनालिसिस लिख दिया, तो आप कहीं पे भी पढ़ें, वेक्टर एनालिसिस को पढ़े बिना हम EMFT को आगे कैरी ओवर करें ये पॉसिबल नहीं है। किस कोऑर्डिनेट सिस्टम में आप किसी पर्टिकुलर इलेक्ट्रिक फील्ड को, मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करेंगे, उसके लिए ये आपका वेक्टर एनालिसिस पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हम क्या क्या पढ़ेंगे, आ, बहुत बेसिक स्केलर, वेक्टर, फील्ड, इनकी डेफिनेशन डिस्कस करते हुए हम कोऑर्डिनेट सिस्टम पढ़ेंगे। कोऑर्डिनेट सिस्टम में बेसिकली हम रेक्टेंगुलर या कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, जिसमें कि आप एक्स, वाई और जेड लिखते हैं एक पॉइंट की लोकेशन को बताने के लिए। सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम जिसमें कि आप रो, फाई और जेड में मेंशन करते हैं। फिर उसके बाद स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम जिसमें आप आर, थीटा और फाई इन तीन कोऑर्डिनेट्स के साथ किसी पॉइंट की लोकेशन को मेंशन करते हैं। ये ये कोऑर्डिनेट सिस्टम हम क्यों पढ़ रहे हैं, इनका क्या इंटरचेंज आप इनको आपस में किस तरीके से कर सकते हैं, ये सब आप इस सेक्शन में डिटेल में पढ़ेंगे। फिर इन्हीं कोऑर्डिनेट सिस्टम पे बेस्ड डिस्प्लेसमेंट एलिमेंट, एरिया या वॉल्यूम आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, डिफरेंशियल जो इनके एलिमेंट्स हैं D L, D S, D V, इनका कैलकुलेशन सभी कोऑर्डिनेट सिस्टम के लिए। Then what do you mean by gradient, divergence और डाइवर्जेंस और कर्ल ऑफ अ फील्ड। अगर ये सारी जो आ, बेसिक डेफिनेशन से इनको पढ़ेंगे, कौन सा आपका फॉर्मूला आप अप्लाई करके और आपको दे दिया जाता है कि vector A is represented by this, तो divergence of this at point this is this, curl of this vector at this. तो ये आपको इस तरह के सिंपल स्टेटमेंट वाइज प्रॉब्लम्स आएंगी और न्यूमेरिकल बेस्ड प्रॉब्लम है, तो आपको बस इनका डेफिनेशन और इनका कन्वर्जन जो फॉर्मूला है, आप इस सब्जेक्ट को कैसे पढ़ेंगे, आप इस सब्जेक्ट को जब पढ़ रहे हैं तो आप अपने नोट्स बनाते जाइए, उन नोट्स में आप बेसिक डेफिनेशंस लिखिए और किसी भी चैप्टर को शुरू करने से पहले आप फर्स्ट पेज जो है या फर्स्ट टू पेजेस को आप ब्लैंक छोड़ दीजिए, बाद में उसके नोट्स बनाइए। नोट्स के साथ साथ आप एग्जाम्पल प्रॉब्लम्स को वहीं पे अपनी जो नोट्स बुक है उसमें आप मेंशन करते जाइए, ताकि आप उसके कंसेप्चुअल को रिलेटेड जो भी आपका कंसेप्ट बनेगा, को रिलेटेड प्रॉब्लम बनेगी, उससे आप विजुअलाइज कर सकें। पूरा चैप्टर खत्म होने के बाद आप उन दो फर्स्ट पेजेस पे समरी के तौर पे सारे फॉर्मूला, सारी यूनिट्स और सब जो आपका कंक्लूडिंग रिमार्क्स हैं उनको लिखिए, तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही हाई स्कोर कर सकने वाला ये सब्जेक्ट है। थोड़ा सा स्टूडेंट्स इसको वाइडली स्प्रेडेड होने की वजह से आ, थोड़ा टफ फील करते हैं, थोड़ा रुकिए, ध्यान से पढ़िए और इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स का जो एक इमेजिनेशन का अपना एक एक्स्ट्रा एज रहता है उसको आप यहाँ पे ज़रूर इम्प्लीमेंट करिए। तो बेसिक वेक्टर एनालिसिस पढ़ने के बाद हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ठीक, जिसमें हम Coulomb's law, electric field intensity because of because of point charge, line charge, sheet of charge, ये सारी चीज़ों को पढ़ने के बाद इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी क्या रहती है, गॉस लॉ क्या है, गॉस लॉ पे बेस्ड आप डाइवर्जेंस थ्योरम, मैक्सवेल इक्वेशन, ठीक है, मैक्सवेल की इक्वेशंस आपसे बहुत फ्रिक्वेंटली पूछी जाती है और थ्रू आउट द syllabus किसी कंक्लूजन के साथ आप मैक्सवेल की फर्स्ट इक्वेशन को डिराइव कर लेंगे, किसी कंक्लूजन के साथ आप मैक्सवेल की सेकंड इक्वेशन को डिराइव कर लेंगे और फाइनली हम अपनी मैक्सवेल इक्वेशन को एक कंक्लूडिव स्टेटमेंट की तरह से लिखेंगे, उन्हें पॉइंट फॉर्म में, इंटीग्रल फॉर्म में अलग अलग मेंशन करेंगे। तो ये जो प्रोसेस है मैक्सवेल इक्वेशन लिखने का वो आपके throughout the throughout the syllabus coverage चलता रहेगा। तो गॉस लॉ पे बेस आप ये थ्योरम्स पढ़ेंगे, then what is electric field energy stored in a system, elect और पोटेंशियल आप किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या है उससे हम डिस्कस करेंगे, conductor dielectric materials, dielectrics materials और उन पे बेस्ड बाउंड्री कंडीशंस, ठीक है, ये बहुत आता है आपके एग्जाम्स में। कैपेसिटेंस किस तरह से पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस फॉर्म होगा, उसकी वैल्यू किस किस फैक्टर पे इन्फ्लुएंस करेगी, और इन्हीं कंडक्टर्स और डाइइलेक्ट्रिक पे बेस आपकी बाउंड्री कंडीशन, एक कंडक्टर है और फ्री स्पेस है या दो डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल्स हैं, तो बाउंड्री कंडीशंस क्या क्या रहेंगी और किस किस तरह से आप उनके कंक्लूजन्स को मेमोराइज करेंगे एज वेल एज समझेंगे, ये सब आपको यहाँ पढ़ना होगा। Then Poisson's and Laplace equation भी आप इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ेंगे।
इलेक्ट्रोटिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को पढ़ने के बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है वो आपका मैग्नेटोस्टैटिक्स है, जिसमें आप बायो-सावर्ट लॉ पढ़ेंगे, जो किसी करंट कैरिंग एलिमेंट की वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा उसको डिस्कस करता है। ये जो मैग्नेटोस्टैटिक्स है ये बेसिकली आपका स्टैटिक मैग्नेटिक फील्ड, अभी तक हम ये जो भी पढ़ रहे हैं ये स्टैटिक फील्ड्स को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें जो हमारा सोर्स ऑफ फील्ड है वो टाइम वेरिंग नहीं है। Okay, then Ampere circuital law क्या रहता है और कर्ल पे बेस स्टोक्स थ्योरम क्या रहेगी, फिर उसके बाद में मैग्नेटिक फ्लक्स और मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी क्या होगी, और इंडक्टेंस अगेन वही बाउंड्री कंडीशंस और उसी पे बेस्ड आपका किसी भी सेटअप में इंडक्टेंस किस तरह से डेवलप होगा, उन सबको हम मैग्नेटोस्टैटिक्स में पढ़ेंगे। यहाँ तक के अभी तक जो हमने कंडीशंस डेवलप की है उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड का सोर्स जो कि एक चार्ज है वो स्टैटिक है, as well as magnetic field का जो सोर्स है वो हमने करंट माना है और उसे हमने टाइम इनवेरिएबल माना है। तो ये हमारी जो स्टडी थी ये हमारे स्टैटिक फील्ड को डिफाइन कर रही थी, जबकि जो रियल लाइफ में आपका मैग्नेटिक फील्ड और जो इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करता है वो टाइम वेरिंग फील्ड भी होता है। आपका एक टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड भी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है। तो अगर हम टाइम वेरिंग, नेक्स्ट यूनिट जो हमारी रहेगी वो रहेगी टाइम वेरिंग फील्ड्स, ठीक। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड और आपके जो मैग्नेटिक फील्ड्स हैं वो टाइम के साथ वेरी कर रहे हैं तो आपकी मैक्सवेल इक्वेशन जो है वो मॉडिफाई हो जाएगी। जैसे कि जनरली अगर हम स्टैटिक फील्ड के लिए बात करें तो डेल क्रॉस ई जो है वो ज़ीरो होता है, लेकिन अगर आप टाइम वेरिंग फील्ड के लिए बात करेंगे तो del cross E will be minus del of B by del T. तो इस तरीके से आपकी मैक्सवेल इक्वेशन, दो मैक्सवेल इक्वेशन आपकी मॉडिफाई हो जाती है। टाइम वेरिंग फील्ड का बेसिक प्रिंसिपल डिस्कस करके और उसके बेसिक जो हमारे मैक्सवेल इक्वेशन में मॉडिफिकेशन है उनको डिस्कस करके हम अपना नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, that is uniform plane wave और ट्रांसवर्स। इस यूनिफॉर्म प्लेन वेव में आ, आप एक और सब टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is transverse electromagnetic wave, T E M wave. ठीक है, आप जब भी आपका इलेक्ट्रिक फील्ड टाइम के साथ वेरी कर रहा है तो वो एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है और वो मैग्नेटिक फील्ड टाइम वेरिएबल है, वो अगेन एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट करता है। और इस तरीके से जो आपका वेव प्रोपोगेशन है वो किस तरीके से आगे मूव कर रहा है, उसके साथ कैसे एनर्जी फ्लो कर रही है, क्या उसकी प्रोपोगेशन डायरेक्शन रहेगी, उसको विजुअलाइज करने के बाद हम इस यूनिफॉर्म प्लेन वेव पे बेस्ड बेसिक डेफिनेशन, जिसमें आ, ये यूनिफॉर्म प्लेन वेव अगर फ्री स्पेस में ट्रेवल कर रही है तो क्या प्रॉपर्टीज़ रहेगी, ये एक परफेक्ट डाइइलेक्ट्रिक में कर रही है तो क्या प्रॉपर्टीज़ रहेगी, लॉसी डाइइलेक्ट्रिक में अगर ये ट्रेवल कर रही है या फिर ये कंडक्टर में ट्रेवल कर रही है, तो कुछ बेसिक टर्म्स हैं जो अपने फॉर्मूला के हिसाब से मॉडिफाई होती जाएंगी, तो वो आपसे अलग अलग केस स्टडीज़ में आपसे पूछा जा सकता है और, और उनकी बेसिक डेफिनेशंस, फेज वेलोसिटी क्या रहेगी, इंट्रिंसिक इम्पीडेंस क्या रहेगा, लॉस टेंजेंट क्या रहेगा, कंडक्टर के केस में स्किन इफेक्ट क्या रहेगा, स्किन डेप्थ क्या रहेगी, तो ये सारे पैरामीटर्स पढ़ेंगे। फिर पॉइंटिंग वेक्टर, आपकी जो वेव ट्रेवल कर रही है उसमें नेट एनर्जी फ्लो जो है वो किस कोऑर्डिनेट सिस्टम के साथ मूव कर रही है और क्या आपको अगर आप एनर्जी प्रोपोगेशन को, पावर प्रोपोगेशन को अगर रिप्रेजेंट करेंगे तो उसको किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, उसके लिए आप पॉइंटिंग वेक्टर को काम में लेंगे। Then comes very important topic, reflection of uniform plane wave. ये इसमें आप एक इंसिडेंट वेव है, ठीक, और वो एक, एक काइंड ऑफ मीडियम से दूसरे काइंड ऑफ मीडियम से uh, जब पास ऑन होती है तो ये जो ई आई है इंसिडेंट वेव, वो कुछ आपकी ट्रांसमिट हो जाएगी ई टी की फॉर्म में, कुछ आपकी रिफ्लेक्ट हो जाएगी रिफ्लेक्टेड वेव। तो यहाँ पे इन बाउंड्री कंडीशन पे बेस्ड आपसे पूछा जाएगा कि अगर इंसिडेंट वेव ये है तो रिफ्लेक्टेड वेव का मैग्नेटिक फील्ड का एक्सप्रेशन क्या होगा, ट्रांसमिटेड जो आपकी वेव है उसकी इक्वेशन क्या होगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें बहुत वैरायटी की प्रॉब्लम्स बनती हैं। यहाँ पे आपसे रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट क्या होगा ये पूछा जा सकता है, आपसे स्टैंडिंग वेव रेशियो क्या होगा ये पूछा जा सकता है, कितनी आ, आपकी पावर ट्रांसमिट हुई, कितनी रिफ्लेक्ट हुई, बहुत वैरायटी की प्रॉब्लम्स बनती हैं। और ई फील्ड और एच फील्ड अगेन फिर उसको सब डिवाइड कर देते हैं, तो वो सारे केसेस जो है वो आप reflection of uniform plane wave के टॉपिक में डिस्कस करेंगे। फिर आपका आ जाता है ट्रांसमिशन लाइन। नेक्स्ट जो यूनिट पढ़ी जाएगी वो रहेगी ट्रांसमिशन लाइन। ट्रांसमिशन लाइन में जो आपने जो दो पैरेलल वायर्स को इम्प्लीमेंट कर रखा है वहाँ पे जो सर्किट का रेजिस्टेंस कैपेसिटेंस जो है वो एक फिक्स वैल्यू का ना हो के पर यूनिट लेंथ में डिफाइन किया जाता है, और वो आपका जो आपने इम्प्लांट किया है उनके ऑलरेडी जो आपने पैरामीटर्स लिए हैं उस पर भी बेस्ड होता है, एज वेल एज जो आपकी ट्रांसमिशन फ्रिक्वेंसी है उस पर भी बेस्ड होता है। तो जो हमारा एक सिंपल रेजिस्टेंस था, जो एक आप सिंपल रेजिस्टिव वायर जो कंसिडर कर रहे थे, उससे आपका अब रेजिस्टेंस जो है वो चेंज हो जाएगा, जो कि ऑपरेटिंग फ्रिक्वेंसी पे भी डिपेंड करेगा, because high frequency पे आपका जो फील्ड डिस्ट्रीब्यूशन है वो मॉडिफाई हो जाता है। एक सिंपल केबल, कोएक्सियल केबल का जो वायर है उसका रेजिस्टेंस भी चेंज हो जाता है। दो वायर साथ में सिग्नल को कैरी कर रहे हैं तो इनके बीच में कैपेसिटिव इफेक्ट भी आ जाएगा। तो उन सबको कंसिडर करके आप R L C G per unit length की फॉर्म में डिफाइन करेंगे, उनको पढ़ेंगे। उनके बाद आप ट्रांसमिशन लाइन जो सेटअप हुई है, ट्रांसमिशन लाइन फाइनली कहीं पे एक लोड इम्पीडेंस में कंक्लूड हो रही है। लोड इम्पीडेंस के अकॉर्डिंग फिर आप इनपुट की तरफ से जो देख रहे हैं वो इनपुट इम्पीडेंस क्या है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस क्या होती है। किसी भी आपने जो ट्रांसमिशन लाइन को डिज़ाइन किया है उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस बन जाएगी depending over the length of the transmission line as well as operating frequency. Omega का फंक्शन हो जाता है इसमें जेड ज़ीरो, जो कैरेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस है जेड ज़ीरो, वो ओमेगा आर एल इन सब का फंक्शन हो जाएगा। और इस कैरेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस का क्या मतलब है और किस तरीके से ये आपको परफेक्ट लोड लगाने के लिए आप इसको काम में लेते हैं, और इम्पीडेंस मैचिंग का क्या मतलब है, अगर इम्पीडेंस मैचिंग नहीं हो पाई प्रॉपरली तो क्या रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट रहेगा, ये सब चीज़ें आप ट्रांसमिशन लाइन में पढ़ेंगे। Wave guide, wave guide microwave engineering में इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। यहाँ पे आपके syllabus में वेव गाइड जिसमें कि रेक्टेंगुलर और सर्कुलर वेव गाइड लिख दिया गया है syllabus में, इसलिए we think कि हम इसको इसी EMFT में ही कवर कर लेते हैं ताकि आप अपना ये जो syllabus है वो कम्प्लीटली आपका कॉन्फिडेंस बढ़ा रहे और आप इसे अटेम्प्ट कर पाएँ। इसमें रेक्टेंगुलर और सर्कुलर दोनों मेंशन है, दोनों के लिए मोड्स क्या रहेंगे, कट ऑफ वेवलेंथ क्या रहेगी, आप एयर फील्ड वेव गाइड ले रहे हैं या आप किसी डाइइलेक्ट्रिक से उसको फील्ड फील्ड है आपका, और उन केसेस में ग्रुप और फेज वेलोसिटी किस किस तरीके से मॉडिफाई हो जाएगी, क्या अटेन्यूएशन कांस्टेंट रहेगा, ये सब वेव गाइड से रिलेटेड हम topics को डिस्कस करेंगे। कौन कौन से मोड एग्जिस्ट कर सकते हैं, ये मोड अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो कट ऑफ वेवलेंथ क्या होगी, उस पर न्यूमेरिकल आपके बहुत बनते हैं, डोमिनेटिंग मोड क्या रहेगा, ठीक है। तो और लास्ट जो आप टॉपिक डिस्कस करें ये इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट्स के लिए है, जिसमें कि बेसिक्स ऑफ एंटीना उन्हें पढ़ना होगा। हालांकि वेव गाइड में आप लोगों से wave propagation in optical fibre भी पूछा गया है, बट I think कि हम उस टॉपिक को जब हम कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग पढ़ेंगे तो ऑप्टिकल कम्युनिकेशन सब हेडिंग के अंडर हम उसको डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि उस पर जो वेराइटी ऑफ प्रॉब्लम है वो थोड़ा बढ़ के आता है और एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए भी आपको एटलीस्ट वो टॉपिक पढ़ना होगा। अगर हम इसी तरीके से एक एक प्रॉब्लम को छोड़ते हुए सेलेक्टिव होते चले जाएंगे तो हमारा जो स्कोर है वो भी सेलेक्टिव हो जाएगा। So then comes basics of antenna. Basics of antenna में किस तरह से रेडिएशन पैटर्न बनता है, गेन और डायरेक्टिविटी किसी एंटीना की क्या आ, कैसे हम डिफाइन करते हैं, मोनोपोल और dipole antenna. Then there is a term also antenna array. तो किस तरीके से ग्रुप ऑफ एंटीना को आप इंस्टॉल करके इंटेंसिटी को या डायरेक्शनल रेडिएशन को एनहांस करते हैं, वो सारे बेसिक्स हम पढ़ लेंगे ताकि आप अगर उस पर स्टेटमेंट वाइज प्रॉब्लम आए या सीधा फॉर्मूला बेस्ड प्रॉब्लम आए या पैरामीटर्स भी दे रहे हैं तो आप बेसिक न्यूमेरिकल्स को कवर कर चुक कर आ, सके। ये बेसिकली आपका जो वेव प्रोपोगेशन और एंटीना जो इंजीनियरिंग है उसका एक समराइज डिस्कशन आपको करना होगा, अदरवाइज ये इंजीनियरिंग का एक कंप्लीट सब्जेक्ट है। तो आई थिंक कि इन सारे टॉपिक्स को जो कि आपके syllabus में मेंशन्ड है उनको हम कवर करेंगे और इस syllabus को जिस तरीके से मैं आपको रिकमेंड कर रही हूँ, जिस मेथडोलॉजी को फॉलो अप करते हुए पैटर्न को डिस्कस किया जाएगा, टॉपिक को डिस्कस किया जाएगा, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आपको सॉल्व करवाई जाएगी और जो असाइनमेंट मैं आपको प्रोवाइड करूँ please do calculate the answers और उन्हें ज़रूर से चेक करें। I believe you will definitely score and you will find it interesting. जो थोड़ा सा भी इसके बारे में आपको डाउट या कंफ्यूजन है वो चला जाएगा and you will definitely enjoy this subject. Keep learning, keep watching. Thank you.